वेरी वेरी गुड इवनिंग तो आल अफ यू तो डियर स्टुडेंट आपके Mathematics of Finance का बिल्खुल लास्ट टॉपिक परपेट्विटी आज ये क्लासेस में कवर करेंगे Mathematics of Finance को और इसके साथ साथ में मैंने आपका एक टेस्स सीरीज भी स्टार्ट किया है जिसके बारे में मैं क्लास के एंड में डिस्वसन करूँगा उस टेस्स सीरीज को कैसे आपको मैनेज करना है क्योंकि उसी में से आपके एक्जाम में कोशन देखने को मिलेंगे चलिए पहले हम अपने टपीग कवर करते हैं परपेट्चूटी परपेचूटी क्या है देखेंगे सबसे पहले अगर आप देखते हैं परपेच्वटी बेसिकली क्या होता है बच्चे कि आप अभी आप सब कि आप कमेंडे लिख दो मैं क्लास के बाद में सब के डाउट से लूगा ठीक है मैं परपेच्वटी बच्चे परपेच्वटी क्या टॉपिक है परपेच्वटी के अंदर बिसकली क्या होता है कि आप एक कि लम्सम अमॉंट जो है बैंक में जमागरते हैं और एक एकวल इंटरवल पे, बैंक आपको lifetime तक एक रिटन पे करते रहती है जब तक अपका अमॉंट पैंक के पांस में है तो इस case में क्या होगा कि आपको rate of interest भी बता दिया जाएगा कि किस rate of interest से आपको return मिल रहा है और क्या आपको एक amount, एक return आपको मिल रहा है और आपको ये बताना होगा कि आप किसकी present value क्या है, मतमिन्स आप जो है perpetuity value क्या है, कि perpetuity value में से क्या आपने वापर invest कर रहा था एक simple से example समझते हैं, परला समझें, दो types के होते हैं perpetuity value perpetuity value बच्चे, दो types के होते हैं first आपका होता है, पहले, चलिए at the end of the period at the end of the period और एक होता है at the beginning of the period अब for example समझते हैं कि आप क्या करते हो, एक value आप invest करते हो, आपके अपने एक investment है वो investment क्या है, आपको नहीं पता लेकिन return आपको मैंने बताए कि 10% बैंक ने आपको return दे रही है clear है बच्चे, और जो आपको bank return दे, bank आपको 10% return दे रही है और हर बार क्या दे रही है, आपको एक amount दे रही है, like 150 rupees आपको pay कर रही है clear है, 10% per annum है और every year आपको 150 rupees वो pay कर रही है तो question यहाँ पर यह है कि आपने कित्रा पैसा bank में invest किया था तो आप यहाँ पर आप इस चीज़ को जा समझें कि हर बार आपको 10% मिलेगा और 150 rupees आपको मिल रहा है, तो आपने कितना invest किया था, तो like अपने investment को आप 100% consider कर लो तो आपको आपके investment का, आपको आपके investment का 100% आपका investment जो है वो अपने आप में 100% है और आपको आपके investment का 10% मिल रहा है, और आपको आपको 150 rupees मिल रहा है, क्या मतलब है, 10% of investment is equal to 150 rupees. आपके investment का 10% है वो 150 rupees है, इंवेश्मेंट का 10% मिला, 150 rupees मिला, तो investment का 10% की value क्या है? 150 rupees, तो complete investment क्या होगा? 150 रुपीं आपकी इंवेस्मेंं नियंगें एंवेस्मेंट का 10% है, तो इंवेस्मेंट का 1% आएगा और कम्पेट इंवेस्में इंडर पास रहाई तो अन्डर परसंत की तो यह इसका मतलब किया हो आपके पास में investment, perpetuity, value आपने जो बैंक में रखवाया, वो किता रखवाया आपने वो आपने 1500 उपीस रखवाया तो यह formula कैसे create हो रहा है यह formula create कैसे हो रहा है आपके पास में यह formula create आपके पास में हो रहा है इसको आप ऐसे भी कर सकते थे थे ना कि 150 और आपका 10% है जीरो पॉइंट वन तो इससे भी आप इसको calculate कर सकते थे कि आपके पास में 1500 उपीस है तो आर अपन में आई इसके इसका फॉर्मूला हो गया सज में आया है बच्चे तो उसका फॉर्मूला क्या हो गए क्योंकि वो percentage को आप जो है fraction decimal में कि complete investment आपका 1 हो गया तो उसका 10% मतलब कि उसका 0.1 मिल रहा है तो decimal में भी express कर सकते हैं तो आपके पास में पूरी वैल्यू हो जाएगी यहां पर मैं आपको फॉर्मूला की बात करहा हूं तो आप अपनी परपेशुटी ऐसे निकालेंगे r by i और अगर आप at the beginning होगा कि शुरुवात में ही पैसा रखा और रिटर्न मिल गया at the beginning होता है यह तो यहां पर आपके पास में r r by i तो रहेगा ही रहेगा प्लस में एक बार और r प्लस हो जाएगा इस फॉर्मूले कर आपको धान अखना है एक्जाम्पल से कोश्चिन समझते हैं कि हर बार आपको 80 रुपीज पैमेंड मिल जाता है at the made at the end of the each six month आपको end मिलता है six month and the continuing forever if the money worth rate of 4% compounded semi-annually हमेंसा rate of interest पर enemy होता है तो यहां पर सबसे पहले आप आई अपना calculate करो आई कैसे calculate करोगे यह 4% 0.04 जाएगा और semi-annually डिवाइड बाइ 2 होगा पता है क्यों होगा तो यह 0.02 होगया क्युरेटर फिंटर्स को मोडिफाइ करोगे और आपका यह हर्थ six month में है every two month मोदल two month क्या को चेंज करता है चेंज करना आता है न आपको कैसे आप M कैसे निकालते है 12 month divided by जितने मन्त में आपको return मिल रहा है तो six month मिल रहा है तो two and i equals two इसको decimal में transfer करोगे 0.04 and divided by M two तो 0.02 clear है बच्चें every two month में मिल रहा है तो क्या करते 12 divided by two तो six तो rate of interest को six ही divide कर देते clear है बच्चें and आपके पास ए present value calculate कर रहे है तो r upon i apply होगा and present value के आपके पास में r return के आपका 80 rupees and आपके पास में i 0.02 तो solve करेंगी 20 तो आपके पास में आया है 4,000 rupees clear है बच्चें सजमाय है अभी मैं आपके एक test series के बारे बात करूंगा जिसमेंसे के आपका exam में questions आएंगे ठीक है इसलिए उसलिए एक important test series है चलिए next question पे आते है How much money is the needed to endure a series of a lecture consisting 2,500 rupees at the beginning of the each year indefinitely indefinite if the money is the worth 3% compounded annually तो question बच्चे यह है कि आपको कितने रुपए इंवेस्ट करने की requirement है तो सबसे पेले आपके पास में क्या given है r equals to 2500 and आपके पास में i equals to annually है तो annually ठीक है और यह return भी आपको annual मिल रहा है न each year ठीक है beginning है every year मिल रहा है r के आपके पास में 2500 and 2500 upon 0.03 and present value equals to 2500 plus calculator खराब हो गया यह तो फोन का यूज़ करना पड़ेगा बताओ वो तो शुक्रे स्टॉपिक में पावर नहीं है नहीं तो class लेने मुसी बत हो जाती divided by 0.03 8333.33 and plus present value equals to 85833.33 clear है बच्चे यह संज में आपको and next question देखो at what rate converted semi-annually मालब कि किस rate of interest को बात कर रहा है आपसे यहां पर आई की बात कर रहा है और जिसको semi-annually converted करें with the present value of the perpetuity of इसा present value आपको find out नहीं करनी है आपको given है table at the end of the each 6th month m equals to 12 divided by 6 2 b 20,000 rupees तो at the rate converted to the semi-annually will be present value of the perpetuity of the 450 rupees payable at the end of यह आपका R है R equals to perpetuity है this one and आपके पास present value है 20,000 हमारा आपास formula क्या था था present value equals to R upon I यह होता था बच्चे formula clear है सब्सक्राइब है सब्सक्राइब आपको और यह क्या है at the end है beginning है at the end है ठीक है present value क्या है 20,000 450 upon I मुझे हर छे मैने में एक return मिल रहा है जो कि 450 रुपे 20,000 रुपे मुझे return मिल रहा है तो सालना rate of interest क्या है जिसको कि half yearly pay करने पर मुझे return मिले सालना rate of interest पूछ रहा है animal e पहला आपना I निकालो I equals to 450 upon 20,000 and I equals to 450 upon 20,000 equals to 0.025 ठीक है यह क्या आगया आपके पास में आई हो गया आपके पास में आई हो गया लेकिन आप इस भास को समझें कि है आपका आई आता कैसे है कैसे आता आज आई I upon 2 पूद कि आपका आई कैसे आया होगा आपके क्या है हर six months में इंटर्स मिल रहे न आपका मैं सबसे बड़े तो यह था कि six months में इंटर्स मिल रहे तो आप यहाँ पर टू लगा की चल सकते थे तूकि आपका आई क्या होगा आई अपन टू हो जाएगा जो भी रेट इस अन्वल है तो बाद में आपको तो नहीं सौंज मायागा क्योंकि हम आई क्या लेंगे पूरे अन्वल थोड़े लेंगे सिक्स मंद का लेंगे तो आई पूछ रहा है तो आर क्या आपके पास में 450 अपन देस तो क्या जाएगा 2 अपन आई एंड ट्वेंटी थाउजन बाइ नाइन हंडड़ शरी आई इक्वल्स तो नाइन हंड़ड मैं ट्वेंटी थाउजन नाइन हंड़ड डिवाइड बाइ ट्वेंटी थाउजन जीरो पॉइंट जीरो फॉर फाइड इसको आप परसेंटेज में एक्ष्प्रेस करेंगे तो मंटिप्लाइ बाइ हंड़ड फॉर पॉइंट फाइप परसेंट यह है आपका बच्चे एन्वल रेट फ इंटरस्ट है यह आपको कि आपने आई निकाला है क्लिर है तो एक सालाना रेट फ इंटरस्ट को आई बोलेंगे और यहां पर आपका हाफ येरली पेबल है तो इसको मैं रिटन आजा हाफ येरली लूँगा तो आपका आई की वैल्यू आए ना कि आई बाई टूक की आई है तो आपका अन्वली 4.5% डेट फ इंटरस्ट को आप हाफ येरली 20,000 रूपीस को इंवेस्ट करोगे तो आपको 450 रूपीस आजा आपको रिटन मिलेगा तो आपको खतम तीने कोशन थे पर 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 चुटी के अगर हाँ, बिल्कु सही आर अपॉन, आई अपॉन, फोर करते हैं, बिल्कु सही चीक है बच्चे हाँ जी, अब पहले सबसे पहले मैं डेफ़र्ड अनुटी की वीडियो अपलोड नहीं हुई है मैं बहुत कन्फीजन हो रही है उसको फॉर्मुला में और उसमें एम को कैसे फांड़ करना है, यह भी समझ नहीं आ रहा है बच्चे लास्ट तू ट्लासिश जो वाता वो डेफ़र्ड अनुटी के ऊपर कोशन हुआ था इसमें की पर्जेंट वैल्यू एंड फीचर वैल्यू मैंने एक रिपीट करके बताया था इसमें फॉर्मुले को भी मैं अच्छा से एक्स्प्रीन कर दा था गोशिं कर भाया अब कहने के सर वह अपडेट नहीं है या क्या कंफीजन आपको एक पर मैं कंटेंट को देख ल अच्छा चलीगा यह होंगी जो की रिपीट करें रिपीट करें तो डिलीट कर दूँगा एक टाइम दीजिए फिर बोलूँ आप दुवार री चेक कर लेगा ठीक है पॉइंट नम्बर बन और सर लीनियर की क्लास नहीं हो रही है यह एक टॉपिक रह गया ता आपका परपेचुटी का लास्ट क्लास मैं लिया था लाइब जाकर के बड़ बच्चे इसमें वो क्लासिस अपलोड नहीं हो पाई और रिकोर्ड से इस हो नहीं पाई तो इसमें मुझे इस टॉपिक को टेस्ट कंड़िट करूँगा पांच से शे कोशिन हर युनिट से और उसमें से आपके चांसी से की पेपर के अंदर कोशिन आएं तो अब वो मैं टेस्ट पहले ले रहा हूं से माथमेटिक्स और फाइनिंस का आपका जो है टेस्ट आपका लगेगा ठीक है बच्चे और उ एक टेस्लिया फिर सॉल करवा दिया ऐसे ही मैंने पांच वो तो एक एक एक्स्टा क्लासी से तैने एम की जिसमें की मैं आपसे वो कोश्टन्स डिसक्स करूँगा जो की इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के प्रस्पेक्टिव से तो आप मार्निंग के 10 a.m. के क्लासिस को मिसना करें अगर आप लाइब नहीं अटेंड कर पाते तो आप रिकोर्डी क्लासिस जरूर देखिए कई वो इंपोर्टेंट सेसिंग है प्लस में टेस्ट भी आप जरूर दें ट्राइ करें प्रेटिस करें तभी बात बनेगी मैथामेटिक्स और फाइनेंस त्या बिजनस मैस की बात करो तो बहुत वास्र से लिबस से टफ है बहुत सारे फार्मला है बहुत कुछ करना पड़ेगा लगातार प्रेटिस करनी पेपर आएगा ही आएगा और मैं ज्यादा कोशन डिसकुस नहीं करूँगा मैं सिरफ और सिरफ अब आपके जो है 25 तु 30 कोशन डिसकुस करूँगा और उस 25 से 30 सवाल में से ही 75 परसेंट आपके पेपर में आ जाएंगे तो टेस्स सीरीज में मैं आपके पास में एक दिन म मौर्णिंग में 10 a.m. paid courses में उसको solve करवा दूगा तो बहुत इंपोर्टेंट सीरीज स्टार्ट होने वाले सरी बच्चे अलट और अवेर हो जाएं Point No.1 And second, पूरी class, पूरा course आपको बिलकुल latest वो recorded होकर के आपको आपके content में upload है आप अपनी speed से और other unit को भी आप cover कर सकते हैं मैं अब next classes से आपके best timing पे linear programming पढ़ाऊंगा अब आप mathematics of finance के बाद कौन से मैं test लोगा पहले mathematics of finance के 5 test होंगे 5 questions के ठीक है, 10 days में जाएंगे आपके इसके बाद मैं क्या करवाऊंगा mathematics of finance के बाद मैं आपको कैल्कुलेस का test लेने वाला हूंग कैल्कुलेस का test लेने वाला हूंग मैं तो कैल्कुलेस आप अपने आप से पर्पेर करिए calculus आप अपने आप से prepare करिये उसके बाद फिर में linear programming आपको करवाओंगा तो अपने प्रोग्रामिंग आपको करवाओंगा तो आप calculus के classes अच्छे से अरेंज हो करके आपके पास ने अविलेबल है आप उसके related में आपके doubt classes भी रख दूँगा जिससे live classes में आप doubt पूछ लेंगे बढ़ आप calculus की classes होई आप अपना recording classes आप ले लिजिए latest class हो ठीक है clear है तो after 10 days मान के चलिए 11 तारिक से calculus का test होगा तो इस 10 दिन के अंदर आप अपने calculus को complete करेंगे clear है यह 10 days mathematics of finance का test चलेगा अच्छ तक मैं linear programming आपको cover करवा जिता हूँ clear है बच्चे calculus 2 होते है calculation 1, calculus 1 and calculus 2 मैं दोनों ही calculus की बात कर रहा हूँ calculus 1 and calculus 2 दोनों ही आपको 10 days में cover करने है clear है फिर हमारे पास है mathematics of finance unit calculus 1, calculus 2 यह तीन उनिट और यह लीनियर प्रोग्रामिंग मैं दोनों है तो यह आपको मिला करके चार इंट कवर जागा लास्ट मुचे का mathematics and determinants जो कि मैं next 10 days में उसको भी cover करूँगा मैं end of October तक आपके syllabus को wind up करूँगा और फिर मैं अगर कुछ चलाओंगा ता important question की series test series solution previous question जो चीज आपके पास में available उसको दुबारा से सेम चीज बोल करके आपका कोई benefit नहीं होने वाला है extra चीजे करेंगे previous question करेंगे नहीं question करेंगे 2023 के question करेंगे 2022 करेंगे उससे benefit मेलेगा और मैं आपको वही चलाओंगा लेकिन अभी linear programming आपके live class दे पूरा चेप्टर कांसर वाइज चलेगा और mathematics और finance अभी तक आपका चला है अब आप इसको अपने test के तो आप देंगे नंबर आप टीम से एक बार ले लेंगे क्योंकि यहां पर बोर्ड पर लिखूंगा और वीडियो यूटूब पर जाती तो फिर वहां पर नंबर ज्यादा सर्क्लर जाता है नोन मैस बैक्ग्राउंड के बच्चों के किया तेन डेस में दोनों काल्कुलिस जाएंगे बच्चे अगर आप देली दो घंटे दे दोगे तो 100 परसंट आ जाएंगे क्योंकि उसमें मैंने बहुत बेसिक और जीरो लेबल से बताया है क्याल्कुलिस में इसमें बहुत बच्चों के जाएंगे बच्चों किया होता है यह सब मैंने रिफिर टॉट वाला पर फेले तीन से चार पांच लेक्चर तो अपर मैं डिदिगेडिड कर रहा है ता जिसकर जो बच्च्च मैस नहीं हो बच्चा पेल उस च्लास को दिख को देख लिए तो हो चुका है आप देखो कि कंटेंड में आपको मिलेगा और आप सब को यह मैसिज भी कर दिया जाएगा टेस्ट के टाइमिंग और सॉलुशन के टाइमिंग सॉलुशन के टाइमिंग तो मॉर्निंग में तैने एम रहेगी ठीक है बच्चे और अब हां लीनियर प्रोग्रामिंग में क्लासी लंबी र फिर गन्टा फ्रीर जो भी मैंने कहा है, इसको जहां से आप सुनेंगे. कबीर, यह आप लोगो को message, text के तुरू, post के तुरू आपको बता दिये जाएगा, सही बच्चों को. मिलते हैं, next class में. कोई doubt है किसी को, तो comment करें, मैं वेट कर रहा हूँ, comment के तुरू बताएं. log table, entry log table, दोनों ही PDF फोर में मिल जाएगी आपको, ठीके ने, container में, upload करवादूँगा. ठीके बच्चे, मिलते हैं, next class में. और आपको एक referral program के बारे में, हाँ, सौरब सुमन, कह रहे हैं, अलड़ी content में uploaded है. और आप लोगो एक referral program के बारे में बता हुआ, कि अगर आप अपने friend को, course के बारे में बताते हैं, और वो course buy करते हैं, तो आपको 20% आपको paytm phone पे आपको उसके fees का कर दिया जाएगा, जो fees, इसकी जो charges है. क्लेर है बच्चे, तो कोई भी आपका एक friend लेता है courses को, तो उसका 20% आपको मिलता है. क्लेर है? तो इसके लिए आप जो है, आप कांटेट कर सकते हैं, टेम से भी कांटेट कर सकते हैं, फिर भी मैं आपको बता जाता हूँ, इस नंबर पे भी कांटेट कर सकते हैं आप. आप में से वो बच्चे जो की रेगुलर कॉलेज में हैं तो उनके वो बच्चे के पास पूरी पूरी एक गुरूप और होता है जो की एक सस्ता कोर्ट चाहता है कि एक कम रेट पर और फुल सिलेबस और उनके एक्जाम औरिंटीड बीकॉम ओनर्स औरिंटीड मिले कुछ बच्चे से क्लास जाके पट रहें मैस को कुछ बच्चे यूट्यूब से पट रहें जो कि बीकॉम ओनर्स औरिंटीड हो तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं तो आप उनको थोड़ा बताईए सीच के बारे में और इस नंबर पे आप मैसिस कर दीजी कि सर पहले आप मैस 20% आपको आपको रफल दिया जाएगा ठीकिए बच्चे मिलते हैं फिर नेस क्लास में थैंक यू जी थैंक यू सो मुँच